वापस लो! दीजल और पेट्रोल के दाम पहली बार देश की आजादी के बाद बराबर हो गया। केंद्र सरकार को इस दाम को ततकाल वापस किया जाए नहीं तो ये सरकार जन बिरोधी, किसान बिरोधी, छात बिरोधी और व्यापारी बिरोधी है। केंद्र सरकार की जो किसान और गरीब दिरोधी नीती है। पेट्रोल और डीजल को उसने कमाई का धंदा बना लिया है। 20 रुपए कच्चा तेल प्रत लीटर मिल सता है, जिसमें अपनी ड्यूटी, एक्साइस ड्यूटी उसने प्रत लीटर 32 रुपए लगा रखी है। वैट टेक्स अलग से राजसरकारे लेती हैं, जो पेट्रोल और डीजल हमें 50 रुपए में मिलना चाहिए, वो पेट्रोल डीजल आज 70 से 80 रुपए लिया जा रहा है। मैं अन्रोद करने आया हूँ, कि अगर 2014 में 9 रुपए 20 पैसे केवल एक्साइस ड्यूटी ली जा रही थी, तो आज प्रत लीटर 32 रुपए क्यों एक्साइस ड्यूटी ली जा रही है, पर 18-18 रुपए 20-20 रुपए जो है इसमें वैट टेक्स लिया जा रहा है। गरीब और किसान मजदूर को उसको परिशान करने के लिए, उसकी जेब में मार करने के लिए, ये जो उन्होंने नीती अपनाई है, इसे गरीब किसान मजदूर परिशान होगा, आम आदमी परिशान होगा, हमारी अपील है, कि टेक्स को कम करें, और टेक्स अगर कम करेंग तो अपने आप आम आदमी को इस से रहाप मलेगी, तक्काल प्रिट्रोल डीजल की कीम्तों में रहाप देनी चाहिए और इनके दाओं में क्रमी करनी चाहिए ये अपसो। बापसोर! कोत रर्व की एलाबोर! लो इसाल के बा उव तांवार हिलाबोर!